Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ कि शायद ही आपने यूट्यूब में कहीं देखी होगी, इतनी काम की जिसमें एक भी चीज़ वेस्ट नहीं जाने वाली और इतनी सारी डिशेस बनाने वाले हैं कि मैंने तो नहीं गिना, आपने गिना है तो कमेंट करके बता देना। सबसे पहले हमें चाहिए दूध की मलाई, जिसे हम रोज़ हटा के जमा करते हैं अलग डब्बे में। तो यहाँ पर मैंने करीब छः सात दिन की मलाई ली हुई है दूध की, जिसे मैं फ्रीज़र में रखती हूँ। इसमें कोई दही मट्ठा नहीं मिलाया है, ये बिल्कुल फ्रेश मलाई है क्योंकि मैं इसे फ्रीज़र में डाल देती हूँ। और मैंने अभी दो से तीन घंटे पहले इसे फ्रीज़र से निकाल के बाहर किचन में रख दिया था। तो अब ये मलाई जो है जमी हुई नहीं है, एकदम ठंडी है, बस इसमें आइस क्रिस्टल नहीं है। तो आपको भी इसी तरीके से मलाई को स्टोर करना है। और इसके बाद में मिक्सी के बड़े वाले जार में नीचे थोड़ा सा ठंडा पानी है, थोड़ी बर्फ़ डालनी है। उसके ऊपर से हम डालेंगे ये मलाई सारी क्रीम। तो मलाई इस तरीके से नीचे हमने पानी इसलिए डाला जिससे कि जो आपके मिक्सी के ब्लेड है ना वो आसानी से घूम सके। और मिक्सी में चला देना है इसे दस बीस सेकंड, आधा मिनट के लिए, या तब तक जब तक इस तरीके से जो मक्खन है ना ऊपर तैर के ना आ जाए। अगर पानी कम लगे तो ठंडा पानी और डाल देना। अब एक बड़ा बर्तन ले लीजिए कोई भी अलग, उसमें हम इस तरीके से चम्मच की सहायता से, आप चाहो तो हाथ से भी निकाल सकते हो, जितना भी मक्खन है वो आप निकाल लीजिए। यहाँ पे सिर्फ छः से सात दिन के दूध की मलाई है, तो कभी आधा लीटर दूध, कभी एक लीटर दूध। अगर आप जो है रेगुलरली दो ढाई लीटर तीन लीटर दूध की मलाई जमाते हो तो आपकी जो है एक हफ्ते में काफ़ी सारी मलाई हो जाती होगी। तो अब क्या किया है हमने, देखिए इस तरीके से मलाई को, सॉरी मक्खन को दबा दबा के हमने निकाल दिया है। इसका जितना भी जो दूध या मट्ठा है ये निकल सकता है। और ये मट्ठा फेंकना नहीं है क्योंकि ये मट्ठा नहीं है, दूध ही है, क्योंकि मट्ठा तो हम जब इसमें दही मिलाते हैं तब मट्ठा बनता है और हमने अब इसमें कुछ नहीं मिलाया है। अब हमें धोना है मक्खन को, तो मैं मक्खन को बर्फ़ के टुकड़े से धोना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। तो बर्फ़ के टुकड़े डाल दीजिए, एक मिनट के लिए साइड में रख दीजिए। इससे क्या होगा, जो मक्खन है वो थोड़ा टाइट हो जाता है, कड़क हो जाता है। और ये जो पानी है ना, जो एक्स्ट्रा जितना भी इसमें मट्ठा या दूध वगैरह होता है मक्खन के अंदर, वो सब निकल जाता है। और जो है मलाई सॉरी मक्खन है ना, हाथों में चिपकता भी नहीं है, बर्फ़ की वजह से बढ़िया हार्ड हो जाता है। तो देखिए जितना निकल सकता था उतना निकाल दिया है और एक तरफ मैंने अभी रख दिया है क्योंकि बर्फ़ के कुछ टुकड़े बच गए हैं। अब यहाँ पर ये आधा लीटर के करीब दूध निकला है, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया मेरी क्रीम ज़्यादा नहीं थी, तो आधा लीटर दूध को अलग भगोने में गर्म होने के लिए रख देंगे जो मिक्सी में हमारा निकला है। इधर एक कटोरी में दो चम्मच हमने वाइट वाला विनेगर यानी सफ़ेद सिरका ले लिया है। इसकी जगह आप एक नींबू का रस ले सकते हो या फिर आप ले सकते हो यहाँ पे सिट्रिक एसिड, जिससे हम पनीर फाड़ते हैं। तो ये जो आधा लीटर दूध निकला है हमारा, या छाछ कह लो आप, वैसे छाछ तो नहीं है, तो इसे अब हम क्या करेंगे, गर्म करेंगे और हम इससे पनीर निकालेंगे, पनीर बनाएंगे। तो मैंने पहले भी वीडियो शेयर करी है किस तरीके से आप मक्खन बनाने के बाद बचे हुए दूध से बढ़िया सा पनीर बना सकते हो। तो जैसे ही आपको लगे आपका जो दूध है ना ये उबाल में आने ही वाला है, उसी वक्त आप गैस को कर दो बंद और इसमें सिरका या विनेगर डाल दो। और तुरंत जब दूध फट जाए, और दूध अच्छे से फटना चाहिए, जो पानी होता है ना जो ये बिल्कुल सफ़ेद नहीं होना चाहिए, इसे थोड़ा सा हरा हरा सा हो जाना चाहिए। इस तरीके से एक कपड़े में, छन्नी में यानी कपड़ा लगा के, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हो, नॉर्मल जैसे पनीर हम फाड़ते हैं वैसे मैंने यहाँ पर ये पनीर निकाल लिया है और यहाँ कटोरी में रख लिया है। एक कटोरी पनीर निकला है, क्योंकि मेरे पास दूध कम था तो इसलिए मैंने आधा लीटर दूध अलग से एक कढ़ाई में गर्म होने के लिए रख दिया है। तो पनीर भी हमने बना लिया है, मक्खन हमारा निकल आया है। अब हम कलाकंद बनाने की तरफ बढ़ रहे हैं, तो अब हम कलाकंद बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मक्खन से मैंने सारा जितना भी दूध वगैरह था, पानी था, वो सब निकाल दिया है और ये अच्छा सा मक्खन हमारा तैयार हो गया है। दूध हमने जो कढ़ाई में लिया है वो अच्छे से उबलने लगा है। इसमें डाल देंगे इलायची और केसर अगर आप डालना चाहते हैं तो, और इसे गाढ़ा होने देंगे। जब ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा दूध, तो जो हमने पनीर निकाल के रखा हुआ है वो पनीर आप इसमें डाल देना। साथ ही साथ चार बड़े चम्मच शक्कर डाल देंगे और इसे हम तेज़ आंच में तब तक पकाएंगे जब तक ये जो मिश्रण है, जो दूध है, इसमें जो मॉइस्चर है वो सूख ना जाए, कुछ इस तरीके का। और इसमें इसे इस तरीके से किसी भी घी लगी प्लेट या थाली में हम इसे जमा देंगे। और जो है अब हम इसके ऊपर पिस्ता या अपने मनपसंद आप मेवे डाल दीजिए। इसे आप छोड़ दीजिए फ्रिज में दो घंटे के लिए सेट होने के लिए। अब यहाँ पर जो मक्खन है हम बना रहे हैं उससे घी कलाकंद हमारा बन गया है। अभी आपको काट के दिखाऊंगी कितना परफेक्ट कलाकंद बना हुआ है। तो अब यहाँ पर तेज़ आंच में हम इसे पिघलाएंगे और हम बीच-बीच में चेक भी करते रहेंगे। जब भी आप मक्खन बनाएं तो जब तक जो मक्खन है ना, मक्खन से जब घी बनाएं तो जब तक मक्खन पिघल ना जाए और वो उबलने की स्थिति में ना आ जाए, यानी कि इस तरीके से बॉयल ना होने लगे, तब तक आप कढ़ाई को छोड़ें नहीं, गैस के पास से नहीं हटें। अदरवाइज़ इसमें बहुत सारी झाग जैसी बनती है, ये फूलता है, ये कढ़ाई से बर्तन से बाहर गिर सकता है। तो जब इस टाइप का हो जाए तब आप गैस की आंच को धीमी करके दस बारह मिनट के लिए आप कहीं भी जा सकते हो, यानी अपना काम कर सकते हो इसे छोड़ के, और ये अपने आप पकता रहेगा। कुछ भी नहीं करना होता है, इसे लो मीडियम फ्लेम पर थोड़ा थोड़ा चलाते रहिए। और ये पकते पकते जो सफ़ेद सफ़ेद नीचे आपको मावा जैसा दिख रहा है ना, तो ये मावा जब हमारा बिल्कुल डार्क कलर का हो जाएगा, ब्राउन कलर का, तभी साइन होता है कि हमारा घी जो है वो अच्छे से पक चुका है। देखिए जो बबल हैं वो कैसे बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो गए हैं और जो झाग बन रही है वो कम होती जाएगी, यानी कि जो बुलबुले बनेंगे वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट बुलबुले बनेंगे, सफ़ेद बुलबुले नहीं बनेंगे। देखिए कलर भी चेंज हो गया है। तो लास्ट में जब घी हमारा बनने ही वाला होता है, कलर जब धीरे-धीरे मावे में आना शुरू हो जाता है जो नीचे होता है, तब आप गैस की आंच को हमेशा धीमा रखें। तेज़ रख देंगे तो घी जो है ज़्यादा पक जाता है, जल जाता है, कलर इसका लाल हो जाता है।
और अब देखिए हमने कुछ भी नहीं मिलाया है और ये सात सौ ग्राम के लगभग घी है, इससे ज़्यादा ही होगा। यहाँ पर मैंने गैस को बंद कर दिया है। जब इस तरीके की झाग आने लगती है तो गैस को बंद कर देना चाहिए। जब मावे का कलर चेंज हो जाए और इसे पूरी तरीके से ठंडा कर लो, फिर आप किसी भी छन्नी या कॉटन के कपड़े से इसे छान सकते हो। तो अगर आपको दानेदार घी चाहिए तो हमेशा घी को पहले अच्छे से ठंडा करो, उसके बाद ही छानो। गरम-गरम छान के डब्बे में भर के रख दोगे तो घी में दाना नहीं पड़ेगा। यहाँ पर देखिए हमारा जो ये वेस्टेज हुआ है ये भी कितना कम हुआ है। हमने पौन किलो के लगभग जो है घी निकाला है यहाँ पर, लेकिन जो वेस्टेज है ये मुश्किल से दो चम्मच हुई है, निकली है जो मावे की। देखिए कितना बढ़िया देसी घी तैयार है। यहाँ पर दो घंटे बाद मैं आपको दिखा रही हूँ ये मावा, सॉरी कलाकंद। तो मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं इसके छः टुकड़े करूँ कि आठ टुकड़े करूँ। तो मैं इसे चौकोर काटना चाहती थी स्क्वायर शेप में, चलो रेक्टेंगुलर शेप में लंबे लंबे बार जैसे काट लेते हैं और आठ पीसेस कर लेते हैं। काफ़ी बड़े बड़े मोटे मोटे आठ पीसेस बन के तैयार हैं। तो देखिए अगर जो मैंने आधा लीटर अलग से दूध लिया था, अगर आपकी जो मलाई है वो ज़्यादा रहेगी ना तो आपको अलग से भी दूध लेने की ज़रूरत नहीं होगी। मक्खन निकालने के बाद में जो दूध निकलेगा उसी में से आधे दूध का पनीर फाड़ लेना और आधे दूध की रबड़ी बना के इस तरीके से आप कलाकंद बना लेना। जब भी आगे से आप मलाई से मक्खन निकालना और घी बनाना। तो देखिए इतना टेस्टी कलाकंद है ना ये कि ऐसा तो बाज़ार में हज़ारों रुपए किलो में मिलता है। और आप जो ये दूध या मट्ठा फेंक देते हो घी बनाने के बाद में, हमने उसी से देखिए कितना कमाल का पनीर बना के और फटाफट बिल्कुल ताज़ा ताज़ा कलाकंद बना दिया। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर करना और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना इसी तरीके के वीडियोज़ के लिए।